हे बच्चा party welcome back to your channel मैं हूं तुम्हारा मेंटोर विशाल सर। और गाइज मैं जानता हूं कि इस वक्त तुम लोगों की धड़कनें बहुत ज्यादा तेज बढ़ी हुई होंगी अपने बोर्ड एग्जाम को लेकर के, स्पेशली तुम class 10 वाले स्टूडेंट्स पहली बार बोर्ड लिख रहे हो तो वो डर होना, एंग्जायटी होना, बेचैनी होना बहुत ही बहुत ही कॉमन सी बात है। लेकिन इस वक्त बात कर लेते हैं आज के पेपर की। मुझे पता है यार तुम में से ज्यादातर स्टूडेंट्स अभी इस वक्त इस बात को लेकर के परेशान होंगे कि तुम्हारा रिवीजन सही से नहीं हुआ है, सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ है, बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे चैप्टर्स ऐसे हो सकते हैं जो तुम्हें कंप्लीट कर लेने चाहिए थे लेकिन तुमने कंप्लीट नहीं किया। लेकिन अगर ये सब सोच करके तुम अपने आप को और ज्यादा डरा रहे हो ना, तो मेरे ख्याल से बिल्कुल ऐसा नहीं करना बच्चा पार्टी, क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स, मैं कहूंगा 90% प्लस स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके सिलेबस कंप्लीट नहीं हुए, जिनके रिवीजन कंप्लीट नहीं हुए होंगे, जिन्होंने बहुत सारे क्वेश्चंस को छोड़ दिया होगा। लेकिन गाइज देखो, डरने से कुछ नहीं होने वाला। अगर इस वक्त अपने मोराल को, अपने कॉन्फिडेंस को तुम लो कर दोगे ना, तो बिल्कुल भी तुम्हारे लिए पॉजिटिव नहीं रहेगा, ठीक है। खैर अभी इस वक्त मैं आगे जो बताने वाला हूं तुम्हारे आज के पेपर को लेकर के, उसे बहुत ज्यादा ध्यान से सुनो। और अगर अभी भी नेगेटिविटी है तो यार मेरा नेगेटिविटी सोचो कि मैंने पूरे स्लाइड्स तैयार किए यहां पे, और अभी जब मैं शूट करने जा रहा था इतने अर्ली मॉर्निंग तो पावर कट हो गया, काफी देर से वेट कर रहा हूं लेकिन नहीं आ रहा है पावर, यानी कि बिजली नहीं है, तो इस वजह से मैं तुमको जो स्लाइड्स मैंने तैयार किया वो नहीं दिखा सकता। इसको बोलते हैं परफेक्ट गड़बड़ होना। लेकिन क्या कर सकते हैं, the show must go on. तो उसी के साथ में मैं अभी डायरेक्टली तुम लोगों को कुछ बातें बता रहा हूं, उसको बहुत ध्यान देना। देखो, हिंदी का पेपर है तुम्हारा, लैंग्वेज का पेपर है तुम्हारा, तो यहां पे तुम्हारी राइटिंग स्पीड बहुत मायने रखेगी। और एक बात याद रखना कि आज तुम्हारा पहला पेपर है एक तरह से बीइंग सब्जेक्ट का, तो तुमको सिर्फ तीन घंटा का पेपर नहीं सोच रहे हैं। पहले तुम्हें ओएमआर शीट भरने के लिए तुम्हें दस मिनट का अलग से टाइमिंग मिलेगा, पंद्रह मिनट का उसके बाद अलग से टाइम मिलेगा for the question paper reading, और फिर तीन घंटे का पेपर है। तो यहां पर तुम्हें बहुत ज्यादा टाइम मिल रहा है। Question Paper रीड करने के लिए जो पंद्रह मिनट टाइम मिल रहा है, सबसे बड़ा खेल तुम वहां खेलोगे। पांच मिनट में तुम उड़ती नजर से Question Paper को तुम पलटो, और साथ साथ में यह भी देख लेना कि तुम्हारा Question Paper जो है वो कहीं से फटा हुआ नहीं है। अगर फटा हुआ है तो तुम तुरंत उसे चेंज करवा लेना, बाद में कोई नहीं सुनता है टीचर, ठीक है। उसके बाद में बचे हुए दस मिनट में जो तुम्हारा अनसीन पैसेज है ना, अपठित जो है गद्यांश, वो तुमको पढ़ लेना है ताकि तुम समय बचा सको, ठीक है। अच्छा, यहां पे एक और बात मैं बता देता हूं, पहली बार तुम बोर्ड देख रहे हो, जिस सेक्शन को भी टच करोगे, ठीक है, सेक्शन ए बी जो भी, ठीक है, तो तुमको उसका अंदर का जितना क्वेश्चन है उसको वहीं कंप्लीट करना होगा, तुम मिक्स नहीं कर सकते हो, ये बात एकदम अच्छे से समझ लेना, ठीक है। अब यहां पे एक बात आता है कि बहुत सारे बच्चे अभी भी मुझे पूछ रहे थे कि सर पहले किसे कवर करना चाहिए। पहले तो एक बात समझो, जैसा मैंने कहा सेक्शन जिसको पकड़ोगे उसे कंप्लीट करना है, लेकिन मुझसे पूछोगे तो तुम्हें लिटरेचर पे पहले जाना चाहिए, उसके बाद में राइटिंग, राइटिंग के साथ में ग्रामर, और उसके बाद में रीडिंग सेक्शन। काफी बहुत बड़ा टाइम है। अगर मैं बोलूं टाइम स्पैन एक मैंने तुम लोगों के लिए बांटा था, अगर मैं तुमको बताऊं तो तुमको सेक्शन ए में, ठीक है, अ में तुमको 50 मिनट लगना चाहिए, जिसमें रीडिंग के लिए 20 मिनट 30 मिनट लगभग काफी है, और ग्रामर के लिए भी लगभग तीस मिनट तुम लोगों के लिए काफी होगा। और खंड ब में यानी कि सेक्शन बी में 120 मिनट मैं तुमको दूंगा, जहां पे तुम आराम से जो लिटरेचर है ना उसमें 90 मिनट, डेढ़ घंटा में तुम कवर कर सकते हो, और राइटिंग 90 मिनट्स में, ठीक है। बस अब यहां ध्यान कुछ खास बातों को देना है, अब जल्दी से समाप्त कर रहा हूं कि एक बात ध्यान रखना कि किसी भी हालत में ऑप्शंस जो दिए रहेंगे उसको फोकस करना, ठीक है। जिन ऑप्शन को तुम ज्यादा अच्छा अच्छे ढंग से सॉल्व कर सकते हो उसी ऑप्शन का आंसर देने की कोशिश करना। गलती जो तुम्हें नहीं करनी है उन बातों पर ध्यान दो। हिंदी का पेपर है, लेटर राइटिंग हो गया, अनुच्छेद लेखन तुम्हारा स्ववृत्त हो गया, ईमेल लेखन हो गया, ये सब जो भी है सब फॉर्मेट पे माना जाता है, ठीक है। इंग्लिश का पेपर हो या हिंदी का, तो फॉर्मेट पे बहुत ज्यादा ध्यान देना, स्पेलिंग पे ध्यान देना और राइटिंग स्पीड पे तो तुम्हें ध्यान देना ही देना है। और अब एकदम थोड़े से मोटिवेशन की बात, यार कितना कोसोगे खुद को, बिल्कुल कोसने की जरूरत नहीं है। तुम अपने आप में कैपेबल हो, ये सोच के जाओ कि यार मुझे अपने आप से कंपीट करना है, किसी और से नहीं कंपीट करना है, मैं खुद के लिए कैपेबल हूं, मैं खुद से सब कुछ कर सकता हूं, इतना ही कुछ तुम्हें करना है, ठीक है। और साथ ही साथ में क्या करना है भाई, नेगेटिविटी हमें होने नहीं देना है, ठीक है, नेगेटिविटी होने नहीं देना है। और एक बात यार, नब्बे पंचानवे परसेंट ये सब के रेस में नहीं आना है, वो तुम अपने आप ले आओगे। एंड सबसे मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट बात जो मैं बोलूंगा अभी कि यार ये तुम्हारे लाइफ का ना पहला एग्जाम था, पहला एग्जाम है ना ही आखिरी एग्जाम है। बहुत एग्जाम सभी देखोगे, हर एग्जाम में तुम एक्सेल करोगे और हर बार तुम एक नया माइलस्टोन खुद के लिए भी और सबके लिए भी सेट करोगे। So prove yourself, I am with you, मैं भी निकल रहा हूं तुम्हारे सेंटर में तुम्हारे लिए ही, ठीक है। सो एग्जाम खत्म होते के साथ ही में हो सकता है मैं लाइव आऊंगा तुम्हारे Question Paper के साथ में, हम उसको डिस्कस भी करेंगे। सो प्लीज इस वीडियो को सबको शेयर कर दो और साथ ही साथ में इंग्लिश की पेपर की तैयारी आज ही से हम लगेंगे, लाइव क्लासेस भी लेंगे और सारे नोट्स भी देंगे, ठीक है। साथ ही साथ पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स के आंसर शीट भी मैं विद पीडीएफ दे दूंगा, ठीक है। सो अभी के लिए बस इतना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द वेरी बेस्ट।